हाय एवरीवन, आज की हमारी रेसिपी है gun powder की, यानी कि podi. साउथ इंडिया में इसे podi कहते हैं। बहुत ही चटपटी सी dry chutney होती है जिसे कि इडली और डोसा के साथ खाया जाता है। तो ये रहे podi में यूज़ होने वाले हमारे मसाले और इन्हें कब कैसे कितना यूज़ करना है वो आपको वीडियो में आगे मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम एक कढ़ाई ले लेंगे, उसे धीमी आंच पर गर्म होने के लिए छोड़ देंगे। अब हम यहाँ पर चने की दाल डालेंगे। मैंने यहाँ पर चार चम्मच चने की दाल ली हुई है। इसके बाद यहाँ पर मैं चार चम्मच उड़द की दाल डाल रही हूँ। फ्रेंड्स, ये जो दोनों दाल है दोनों को मैंने अच्छे से धोकर और फिर सुखाया है, क्योंकि जो हम मार्केट से लेकर आते हैं उसमें थोड़ा बहुत पाउडर यूज़ किया हुआ रहता है, उसको प्रिजर्व रखने के लिए उसमें पाउडर डला होता है, इसलिए अपनी सेफ्टी के लिए हम इसे अच्छी तरह से वॉश करके सुखाकर फिर यूज़ करेंगे। सो फ्रेंड्स, अब ये दाल जो है वो थोड़ा गोल्डन कलर होने लग गया और इसमें से अच्छी सी खुशबू आ रही है। तो बस यहीं तक हमें इसे रोस्ट करना है और हमें धीमी आंच पर ही इसे रोस्ट करना है, इस बात का हम ध्यान रखेंगे। अब यहीं पर मैं दो छोटे चम्मच वाइट तिल यानी कि सफ़ेद तिल यूज़ कर रही हूँ। इसके बाद हम धनिया यूज़ करेंगे, ये भी हम एक से डेढ़ चम्मच यूज़ करेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं डालेंगे। उसके बाद एक चम्मच के लगभग हम ब्लैक पेपर यानी कि काली मिर्च या फिर आप पेपर कॉर्न बोल लीजिए, ये डाल देंगे। इसके बाद एक से डेढ़ चम्मच हम जीरा यूज़ करेंगे, इससे भी बहुत अच्छा इसमें फ्लेवर आता है। इसके बाद करी पत्ता, ये बिल्कुल इंपॉर्टेंट है तो इसे हम काफ़ी सारा डालेंगे, बीस से पच्चीस पत्ते हम इसके डाल देंगे। अब इसके बाद हम यहाँ पर पाँच से छः सूखी लाल मिर्च डालेंगे। आप चाहे तो कश्मीरी लाल मिर्च भी डाल सकते हैं अगर ज़्यादा तीखा पसंद नहीं है तो। इसके बाद हम इसमें डालेंगे लहसुन। लहसुन मैंने यहाँ छिलके वाली और बिना छिलके वाली दोनों ही डाले हैं। आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं, आपकी बिल्कुल मर्ज़ी है, आप लहसुन डालें या फिर ना डालें, छिलके वाली या फिर बिना छिलके वाली कोई सी भी डालकर हमें भी इस मसाले को अच्छी तरह से भून लेना है। हमें इसमें जितना भी नमी है उसको हटाना है और बिल्कुल ही धीमी धीमी आँच पर ही करना है, बहुत ज़्यादा इसे भूनना नहीं है। इसके बाद हम आधी छोटी चम्मच यहाँ पर हींग डालेंगे। हींग बिल्कुल ही लास्ट में डालेंगे, जब हमारे मसाले थोड़े अच्छे से भुन जाए, उनकी जो नमी है वो निकल जाए। तो जब उतारने का टाइम आता है, फ्लेम ऑफ करने के पहले चार से पाँच सेकंड पहले हींग डालकर और थोड़ा सा इसे भून लेंगे। मसाले भून कर तैयार है तो हम इसे अब प्लेट में ट्रांसफ़र कर देंगे। प्लेट में डालने के बाद हम 10 मिनट के लिए वेट करेंगे ताकि ये जो मसाले हैं अच्छी तरह से ठंडी हो जाए, ताकि हम इसे फिर अच्छे से पीस पाएंगे। सो फ्रेंड्स, ये देखिए मसाले हमारे यहाँ पर ठंडे हो चुके हैं। तो अब ये बिल्कुल रेडी है कि हम इन्हें पीस लें। तो अब ये ग्राइंडर जार में बिल्कुल ही सूखा होना चाहिए, पानी वाला ग्राइंडर जार यूज़ नहीं करना है। अगर थोड़ी सी भी उसमें नमी होगी तो आपका ये जो मसाला है वो ख़राब हो सकता है। अब यहीं पर खट्टा करने के लिए हम थोड़ा सा इसमें इमली डालेंगे। इमली का जितना भी कचरा वगैरह बीज वगैरह होता है वो आप उसे निकाल दें वहीं पर। अब हम नमक डालेंगे लास्ट में, तो एक से डेढ़ चम्मच नमक इतने में काफ़ी होता है। आप नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग भी एडजस्ट कर सकते हैं। अब इन सबको हम अच्छे से पीस लेंगे। सो फ्रेंड्स, ये देखिए यहाँ पर मैंने मसाले को ग्राइंड कर लिया है अच्छी तरह से, बिल्कुल ही स्मूथ। हमें इसे अच्छे से पीस लेना है। मैं आपको ये पास से एक बार दिखा देती हूँ कि ये कैसा है। तो ये देखिए कितना बढ़िया ये पिसकर तैयार हुआ है। फ्रेंड्स, अगर आप इस पाउडर को लंबे समय के लिए स्टोर करने वाले हैं तो पाउडर को बनाते समय ऑयल का यूज़ बिल्कुल भी ना करें। और जब भी आप इसे खाना चाहते हैं उस समय पर आप इसमें तिल का तेल या फिर घी वगैरह डालकर खा सकते हैं। घी के साथ मिलाकर खाने में बहुत अच्छा लगता है, तिल के तेल के साथ भी मिलाकर खाने में बहुत अच्छा लगता है। फ्रेंड्स, आप इसे एक बार बना लीजिए, स्टोर कर लीजिए और थोड़ा-थोड़ा निकाल के हम खा सकते हैं तेल में मिक्स करके, और तिल के तेल के साथ बहुत अच्छा लगता है। सो फ्रेंड्स, ये देखिए हमारा gun powder तो तैयार हो चुका है। तो आगे चलते हैं, अब बनाते हैं idli podi, यानी इडली के साथ में इस मसाले को। सो फ्रेंड्स, ये देखिए कढ़ाई लिया है मैंने, उसमें मैं डाल रही हूँ घी। आप चाहें तो तिल का तेल भी डाल सकते हैं या फिर बटर डाल सकते हैं, बिल्कुल ही आपकी चॉइस है। तो मैंने यहाँ पर दो बड़े चम्मच घी डाल दिए हैं। घी या फिर बटर जैसे ही मेल्ट हो जाता है वहाँ पर हम डाल देंगे ये पाउडर जो हमने बना कर रखा है, और इस पाउडर को अच्छी तरह से बिल्कुल मिक्स कर देंगे। अब यहीं पर इडली हम इसमें मिक्स कर लेंगे। अगर आप डोसा बना रहे हैं तो आप इसके डोसा के साथ में इसे खा सकते हैं। सो फ्रेंड्स, अगर आपको लगे कि मसाला और डालना है तो आप ऊपर से थोड़ा बहुत और डाल सकते हैं। जितना स्पाइसी आपको चाहिए उसके अकॉर्डिंग आप इस मसाले को यूज़ कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, इस तरह से हम idli podi बनाएंगे। तो ये देखिए गर्मा गर्म तैयार है हमारा idli podi. सो फ्रेंड्स, आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी है? अगर अच्छी लगी है तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइए। वीडियो अच्छी लगी है तो LIKE कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा SHARE कीजिए, साथ ही मेरे चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। तो इस तरह के वीडियोस आपको फ्यूचर में भी मिलते रहेंगे। हम फिर मिलेंगे नए वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।